नमस्कार, आप देख रहे हैं Economy Ka Hisab Kitaab और मैं हूं Aunindyo चक्रवर्ती। आज आप ये स्क्रीन देख के आपको पता चल रहा होगा कि हम थोड़ा हट के ये वाली जो Economy Ka Hisab Kitaab का एपिसोड है वो भारत पर नहीं होगा, ये यूएस पर होगा, क्योंकि अभी अभी आप जानते हैं यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुआ है और उसके जो नतीजे हैं वो बहुत ही ज़्यादा करीब हैं। मतलब ट्रंप और बाइडेन एक दूसरे को बिल्कुल आमने सामने टक्कर दे रहे हैं, जो कि एग्जिट पोल पर नहीं लगा था। तो आज हम इसी का जवाब देंगे कि ट्रंप के लिए इतना सारा सपोर्ट कहाँ से आता है और क्यों आता है, इसका इकोनॉमिक कारण क्या है, इसके नीचे जो आर्थिक बातें हैं वो क्या है, इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि एग्जिट पोल जो हैं, अभी तक जो एग्जिट पोल आए थे, जो इलेक्शन से पहले आए थे, 2 नवंबर को 3 बड़े एग्जिट पोल थे और उनके औसत मैं स्क्रीन के पर आपके सामने डाल रहा हूं और आप देखेंगे कि उसमें कहा गया था कि जो प्रेसिडेंट उस वक्त थे ट्रंप, और अभी भी रहेंगे कुछ दिनों तक, उनको सिर्फ 43.5% वोट मिलेंगे। और अगर आप बाइडेन का वोट देखेंगे तो बाइडेन को कहा गया था कि 51.4% वोट बाइडेन को मिलेंगे। लेकिन अभी तक जो नतीजे हमारे सामने आ रहे हैं उसमें क्या निकल कर आ रहा है, उसमें निकल कर आ रहा है कि बाइडेन को उतना ही, खैर आसपास उतनी का वोट मिल रहा है, लेकिन जो बाकी कैंडिडेट हैं उनका वोट ज़्यादा जा रहा है, क्योंकि दो और कैंडिडेट हैं, आप शायद जानते नहीं हैं, लेकिन आप जाकर इंटरनेट पे देख सकते हैं, उनका वोट सारा ट्रम्प के तरफ जा रहा है। तो अभी तक के जो रुझान है आपके स्क्रीन में जो है इस वक्त आप देखिए कि ट्रंप को लगभग 48%, 48 से थोड़ा कम, और ये मैं न्यूयॉर्क टाइम्स का डेटा ले रहा हूं, यहाँ पे आप देखिए 47.7% अभी तक जितने वोट काउंट हुए उसमें ट्रंप को मिल रहे हैं। ये थोड़ा कम हो सकता है क्योंकि बाइडेन का आप जानते हैं कि बहुत सारा मेल इन बैलेट है जो डाक से बैलेट आया है, ट्रंप का शेयर शायद घट जाएगा और बाइडेन का बढ़ जाएगा, लेकिन बाइडेन का वही आसपास है 51% के आसपास। ट्रंप का अगर आप देखें जो एग्जिट पोल की तुलना में ट्रंप का लगभग चार प्रतिशत, लगभग 4% वोट ज्यादा है। मतलब एग्जिट पोल ने जितना अनुमान लगाया था उससे ज्यादा ट्रंप का सपोर्ट है। तो हमारा सवाल यही है कि ट्रंप का जो सपोर्ट बेस है वो कहां से आ रहा है, कहां से आता है, कौन ट्रंप को ऐसे सपोर्ट देता है? तो हम तीन चार चीजों पे इस वक्त देखेंगे। सबसे पहला चीज जो है वो आप जानते हैं जो अमेरिका में है, वाइट वर्सेस नॉन वाइट, यानी श्वेत बनाम अश्वेत। जो हमारे ग्राफिक पे आप देख रहे हैं कि अमेरिका में श्वेत जो हैं वो लगभग पैंसठ प्रतिशत है और जो अश्वेत है वो लगभग पैंतीस प्रतिशत है। ये सिर्फ अफ्रीकी अमरीकी जिसको कहते हैं अफ्रीकन अमेरिकन वो नहीं है, ये मैक्सिकन है, लैटिनो है, जिनको हिस्पैनिक कहा जाता है वो हैं, भारतीय हैं, चाइनीज मूल के लोग हैं, कोरियन हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं। सबको अगर मिलाया जाए तो वो 35 प्रतिशत हैं वहाँ पर, और जो श्वेत है यानी वाइट है वो पैंसठ प्रतिशत है। ये सारा जो डेटा मैं आपको ला रहा हूँ वो न्यूयॉर्क टाइम्स का ही एग्जिट पोल का डेटा है। खैर, इनमें से किसने कितना वोट ट्रंप को दिया आप देखेंगे तो जो श्वेत है उनमें से सत्तावन प्रतिशत लोगों ने सत्तावन प्रतिशत लोगों ने श्वेत में से ट्रंप को वोट दिया है, जबकि सिर्फ 26 प्रतिशत लोगों ने जो अश्वेत है, नॉन वाइट हैं, जिसमें अफ्रीकी अमरीकी मूल के लोग हैं, जो भारतीय हैं, जैसे मैंने आपको लैटिन अमेरिकन, मैक्सिकन लोग हैं, उनमें से सिर्फ 26 प्रतिशत ट्रंप को वोट दे रहे हैं। ये फिर से मैं बता रहा हूँ, ये सारा सोर्स न्यूयॉर्क टाइम्स का एग्जिट पोल का है। अब हम देखते हैं कि दूसरा बड़ा चीज़ क्या है, और इसमें दूसरी बड़ी चीज़ जो है वो है कॉलेज एजुकेशन वर्सेस कॉलेज के जिन्होंने पढ़ाई किया हो या नहीं, नॉन ग्रेजुएट कॉलेज जिन्होंने पढ़ाई किया हो, जिन्होंने नहीं किया है, और जिन्होंने ग्रेजुएशन किया हो। और अगर आप इसका ब्रेकअप देखेंगे तो इसमें लगभग छप्पन प्रतिशत अमरीकी जो वोटर हैं वो उन्होंने कॉलेज में पढ़ाई नहीं की है, और जो चवालीस परसेंट बाकी वोटर हैं उन्होंने कॉलेज की पढ़ाई की है। तो इसमें क्या ब्रेकअप है, इनका क्या ब्रेकअप है, कौन कितना वोट दे रहा है? आप देखेंगे कि जो कॉलेज में नहीं जा रहे हैं, ये जो दाढ़ी वाले भाई साहब हैं, इन्होंने कॉलेज में पढ़ाई नहीं की है, इनका इनमें से सपोर्ट ट्रंप के लिए बहुत ज़्यादा है, 49 परसेंट है। आप देख लीजिए कि हो सकता है ये 49 परसेंट से ज़्यादा हुआ, क्योंकि जैसे मैंने आपको कहा एग्जिट पोल में ट्रंप को कहा जा था जा रहा था सिर्फ 44 परसेंट के आसपास उनको वोट मिलेगा, लेकिन उनको ज़्यादा मिल रहा है, तो ये 49 परसेंट हो सकता है 50 परसेंट से ज़्यादा हो। और जो कॉलेज में पढ़ चुके हैं वो लोग ट्रंप को उतना सपोर्ट नहीं करते, सिर्फ बयालीस प्रतिशत लोग सपोर्ट करते हैं। बाकी जो अट्ठावन प्रतिशत के आसपास लोग हैं वो बाइडेन को सपोर्ट करते हैं। इसी में अगर हम ब्रेकअप देखें सिर्फ श्वेत लोगों का, जो कॉलेज में गए हैं और जो कॉलेज में नहीं गए, जो श्वेत हैं यानी कि वाइट है, उनमें से लगभग आधे जो हैं वो कॉलेज जा चुके हैं, ग्रेजुएशन कर चुके हैं, और आधे, बाकी आधे, आधे से थोड़े कम हैं, अड़तालीस प्रतिशत आप देख रहे हैं जो ग्रेजुएशन कर चुके हैं, और आधे से थोड़ा ज़्यादा जिन्होंने ग्रेजुएशन नहीं किया है। इनमें क्या ब्रेकअप है देखते हैं। मैंने आपको कहा था कि श्वेत जो हैं उनमें से, उनमें मेजॉरिटी बहुत ज़्यादा लोग ट्रंप को सपोर्ट करते हैं। इसमें अगर आप सपोर्ट जो कर रहे हैं देखेंगे ट्रंप को, उनमें आप देखेंगे लगभग सेम है, लगभग सेम सपोर्ट है ट्रंप के लिए। उनतालीस प्रतिशत लोग ट्रंप के लिए सपोर्ट दे रहे हैं यहाँ पर जो, और उतने ही बाइडेन को भी सपोर्ट करते हैं। तो आप देखेंगे कि जो नॉन ग्रेजुएट हैं, जिन्होंने पढ़ाई नहीं की, उनमें से बहुत ज़्यादा लोग ट्रंप को सपोर्ट करते हैं, और जितने ग्रेजुएट वाइट हैं उनमें सपोर्ट ट्रंप के लिए कम है, वो उतना ही बाइडेन को भी सपोर्ट करते हैं। अब हम देखते हैं कि जो अश्वेत हैं, जिन्होंने ग्रेजुएशन नहीं किया, उनमें से आप देखेंगे कि तिरसठ प्रतिशत लोगों ने ग्रेजुएशन नहीं किया है, क्योंकि जो नॉन वाइट लोग हैं वो ज़्यादातर गरीब हैं और उनके पास एक्सेस नहीं है, कॉलेज नहीं जा सकते, कॉलेज का लोन भी लेने से डरते हैं, और इनमें से कॉलेज में जाने वाले लोग कम हैं। सिर्फ आप देख सकते हैं एक तिहाई के आसपास थोड़ा ज़्यादा कॉलेज जाने वाले लोग हैं। इनका ब्रेकअप क्या है, इनमें से ट्रंप को कौन ज़्यादा सपोर्ट करते हैं? ये अजीब बात आप देखिए कि इसमें जो नॉन वाइट लोग हैं इनमें कॉलेज जाने वाले यानी कि ग्रेजुएट ज़्यादा सब ट्रंप को सपोर्ट करते हैं। थोड़ा बहुत है, एग्जिट पोल में ये थोड़ा बहुत मायने नहीं रखता है, लेकिन फिर भी मैं बता रहा हूँ कि इसमें ज़्यादा जो कॉलेज जाते, क्योंकि इसमें भारतीय मूल के लोग भी होंगे, कुछ हिस्पैनिक होंगे, चाइनीज़ होंगे, जिनमें ट्रंप का सपोर्ट थोड़ा ज़्यादा होगा, और जो कॉलेज नहीं जाते उनमें ज़्यादातर अफ्रीकी अमरीकी होंगे, जिनमें ट्रंप का सपोर्ट लेवल बहुत कम है। सिर्फ बारह प्रतिशत अफ्रीकी अमरीकी ट्रंप को सपोर्ट करते हैं। अब हम चलते हैं एक और बड़ी चीज़ जिसको देखते हैं, जिसको ये सारे हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये एक इकोनॉमिक बेस, एक सोशियो इकोनॉमिक बेस बनता है ट्रंप का। और अब हम चलते हैं जो अगली चीज़ है, और वो है कि गरीब बनाम अमीर। गरीब बनाम अमीर मतलब जो खैर हमारे देश की गरीबी के साथ आप इसको इसकी तुलना नहीं कर सकते, लेकिन अगर मैं देखूं तो देखा जाता है कि जो लोग तीस हज़ार डॉलर से आ, लगभग तीस हज़ार डॉलर से एक लाख डॉलर तक कमाते हैं, उनको लिया जा रहा है एक तरफ, और जो एक लाख डॉलर से ज़्यादा कमाते साल में। अगर आप देखें तो अमेरिका में बहत्तर प्रतिशत जो लोग हैं वो एक लाख तीस हज़ार डॉलर से एक लाख डॉलर के आसपास कमाते हैं। इसको अगर मैं रुपए में कन्वर्ट कर दूं डॉलर को, तो आप देखेंगे कि ये होगा कि जो एक लाख डॉलर होता है वो लगभग पचहत्तर लाख रुपए होता है। लेकिन अगर हम ये देखें कि एक लाख डॉलर से वहाँ पे कितना खरीदा जा सकता है, तो आप कह सकते हैं लगभग यहाँ पे 20 से 25 लाख के आसपास की चीज़ खरीदी जा सकती है, जिसको परचेजिंग पावर पैरिटी कहा जा सकता है। तो इनको अगर ले एक तरफ और दूसरे तरफ जो एक लाख डॉलर से ज़्यादा हैं, तो मैंने कहा कि बहत्तर प्रतिशत एक लाख डॉलर से कम इनका इनकम है और बाकी अट्ठाईस प्रतिशत का इससे ज़्यादा है। इसमें ब्रेकअप देख लेते हैं। आप देखिए कि ट्रंप का गरीब या, या जो मिडिल क्लास के लोग हैं, जो कम पैसा कमाते हैं, उनमें ट्रंप का सपोर्ट बेस कम है। सिर्फ तैंतालीस प्रतिशत ऐसे लोग ट्रंप को सपोर्ट करते हैं, जबकि चौवन प्रतिशत, फिफ्टी फोर प्रतिशत लोग जो एक लाख डॉलर से ज़्यादा कमाते हैं वो ट्रंप को सपोर्ट करते हैं। ये आप देखिए, इसका मतलब जितने अमीर हैं वो ट्रंप को ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, जो गरीब हैं वो ट्रंप को कम सपोर्ट करते हैं। इसका एक कारण ज़रूर है कि जैसे मैंने कहा कि श्वेतों में ट्रंप का सपोर्ट ज़्यादा है और जो श्वेत हैं वो ज़्यादा अमीर हैं और जो अश्वेत हैं और नॉन वाइट हैं वो गरीब हैं। तो इसका भी एक कारण है, आप देख रहे हैं ये जो दिख रहा है। लेकिन एक और बहुत मज़ेदार चीज़ आपके सामने ला रहा हूँ और वो है कि रिच वर्सेस सुपर रिच, अमीर वर्सेस बहुत अमीर, मतलब बहुत ज़्यादा अमीर। तो एक तरफ आपको दिखेगा जो एक लाख डॉलर से दो लाख डॉलर तक कमाते हैं, एक लाख डॉलर से दो लाख डॉलर तक कमाते हैं, और दूसरी तरफ है जो दो लाख डॉलर से ज़्यादा कमाते हैं। एक लाख से दो लाख डॉलर कमाने वाले जो लोग हैं वो लगभग वोटर जो बेस है उसका 21 प्रतिशत है, 21 परसेंट। और जो सबसे अमीर है, दो लाख डॉलर से ज़्यादा कमाते हैं हर साल में, उनका शेयर लगभग सात प्रतिशत है टोटल वोट बेस का। इनमें आप एक अजीब चीज़ देखेंगे कि ट्रंप को इनमें से कौन सपोर्ट करता है। अजीब चीज़ यह है जो एक लाख से दो लाख के अंदर कमाते हैं उनमें ट्रंप का सपोर्ट सत्तावन प्रतिशत है, सत्तावन प्रतिशत। और जो दो लाख से ज्यादा कमाते हैं वो बाइडेन को सपोर्ट करते हैं। मतलब जो सुपर रिच है वो ट्रंप को नहीं सपोर्ट करते हैं, उनमें से सिर्फ तैंतालीस प्रतिशत ट्रंप को सपोर्ट करते हैं। ये जो नंबर आप देख रहे हैं ना, इसको भारत के साथ तुलना मत कीजिए, याद रखिएगा कि ये एक टू हॉर्स रेस है, दो कैंडिडेट मेन है, तो लगभग जो जीतता है उसका 50 से थोड़ा ज़्यादा होता है, तो 40 परसेंट कम वोट होता है, 43 प्रतिशत कम वोट होता है, ज़्यादा नहीं होता है। भारत के कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे तो तैंतालीस प्रतिशत बहुत सारा वोट होता है। खैर आप देखिए, इससे साफ हमारे सामने क्या आ रहा है कि इकोनॉमिक बेस यानी सोशियो आर्थिक बेस क्या है ट्रंप का, क्यों ट्रंप इतना अच्छा जितना सोचा गया था उसके तुलना में कर रहे हैं। तो आप देखेंगे कि जो ट्रंप का सपोर्टर है वो है, पहली बात वो श्वेत है और वो नॉन ग्रेजुएट है, यानी कि उसने ग्रेजुएशन नहीं की है, और साथ में वो अमीर है लेकिन सुपर रिच नहीं है। सुपर रिच जो हैं वो अभी भी बाइडेन के तरफ है। तो ये जो सपोर्ट बेस है, ये सपोर्ट बेस ऐसा है जो सोचता है कि हमें रोक दिया गया है, हम क्यों दो लाख से ज़्यादा कमा नहीं पा रहे, क्यों जो एलीट है जिन्होंने सब कुछ कंट्रोल कर रखा है वो हमें बढ़ने नहीं दे रहे हैं, और इसीलिए ट्रंप इन्हीं पर जोर लगाते हैं। लेकिन अमेरिका की बात यह है कि ये जो बेस है, जो वाइट यानी श्वेत क्रिश्चियन और साथ में जो अमीर है लेकिन सुपर रिच नहीं है और साथ में वो कॉलेज नहीं गए हैं, ऐसा जो बेस है वो धीरे धीरे घट रहा है। जैसे ये घट रहा है उतना ही रिपब्लिकन पार्टी के लिए प्रॉब्लम हो रहा है। यही है असलियत क्यों ट्रंप आगे नहीं निकल पाए, क्योंकि 2016 के तुलना में ये जो नंबर हैं नॉन कॉलेज ग्रेजुएट यानी जो कॉलेज में नहीं गए, ये नंबर घटा है। ये नंबर जो अगर दो हज़ार सोलह जितना ही होता तो हो सकता है कि Donald ट्रंप फिर से यूएस के प्रेसिडेंट बन जाते।